हेलो दोस्तों, welcome to critics anime. आज हम देखेंगे बोरुतो एपिसोड नंबर 48 है ना? हाँ 48 को ऊपर। उससे पहले यार बता दूं कि कल एपिसोड नहीं आएगा। हाँ सच में कल एपिसोड नहीं आएगा, क्योंकि यार मतलब मेरी एग्ज़ाम स्टार्ट हो रही है और आपको पता है एग्ज़ाम का लोड कितना होता है। पेरेंट्स मोबाइल लेने देते नहीं यार हाथ में, क्या करूँ, एपिसोड नहीं आएगा तो मतलब एक एक नहीं तो दो दो दिन के गैप के अंदर वीडियो आएगी, तो टेंशन ना लीजिए, वीडियो तो मैं डाल के ही रहूँगा क्योंकि मैं वही वैसा कोई बात नहीं, मैं वीडियो डालूंगा। पर फिलहाल आप ये एपिसोड देख लीजिए और इतना ही बताना था कि मतलब वीडियो थोड़ी सी लेट आएगी पर आएगी। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि एपिसोड के स्टार्टिंग में बोरुतो मतलब जो नारुतो होता है वो यहाँ पर इंटरव्यू ले रहा होता है और यहाँ पर हम देखते हैं इंटरव्यू में बताता है कि अभी जो हमारी चुनिन एग्जाम है वो होगी। और फिर यहाँ पर इवाबे नीचे बैठा होता है क्योंकि उसको एक बार उसके टीचर ने सस्पेंड किया था क्योंकि उसने मतलब ज़्यादा ही वो कर दिया था, ज़्यादा ही होश में आ गया था और उस गुंडों को पकड़ने गया था, इसके कारण डेंकी को लग गया था। और ये वो उसके टीचर जो कि मतलब बचपन में तो शेमड़ा था। फिर यहाँ पर हम देखते हैं कि वो उसका बैड बैच देखता है और कहता है क्या मैं सच में एक शिनोबी हूँ, ऐसा नहीं हो सकता। और फिर वो देखता है कि उसने जो नरूटो है उसकी आवाज़ सुन ली होती है कि हमारी चुनिन एग्ज़ाम आ रही है, तो ये कहता है क्या चुनिन एग्ज़ाम, ऐसा नहीं हो सकता, चुनिन एग्ज़ाम कैसे आ सकती है, मैंने तो अभी तो कोई तैयारी भी नहीं की और मुझे सस्पेंड भी कर दिया है, अब क्या होगा। और फिर यहाँ पर हम देखते हैं।
और फिर शिकाडाई कहता है कि यार नरूटो चुनिन एग्जाम्स आ रही है, उसके लिए हमें बहुत तैयारी करनी होगी। फिर नरूटो कहता है हाँ कोई बात नहीं, मैं तैयारी करूँगा, मुझे पता है कितने कितने डॉक्यूमेंट साइन करने होते हैं, वैसे भी मैंने भी तो एक बार चुनिन एग्जाम में पार्ट लिया था पर अभी तक गिनी हूँ। और फिर ये कहता है हाँ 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 पता है मुझे अभी तक हे हे। और फिर यहाँ पर हम देखते हैं कि नरूटो कहता है हे सारे बच्चों को चुनिन एग्जाम में डालो क्योंकि यार हर एक बच्चा अच्छा निंजा बनना चाहिए। और हम देखते हैं पीछे से आता है वो, क्या है उसका नाम, हाँ वो शेमड़ा सेंसे। और फिर हाँ गाइस शेमड़ा सेंसे बोलेंगे। फिर हम देखते हैं यहाँ पर वो शेमड़ा सेंसे आता है और उनसे बातचीत करने लगता है। नीचे यहाँ पर हम देखते हैं कि इवाबे कहता है मैं चुनिन एग्जाम में पार्ट लेके रहूँगा और उसके लिए मुझे कुछ अच्छा कारनामा करना होगा जिसके कारण मुझे सब आ, मतलब चुनिन एग्जाम में ले लेंगे यार। और फिर हम देखते हैं यहाँ पर उसके पार्टनर्स आ जाते कहते हैं कि क्या कर रहे हो यार युवा इतना चिल्लाओ मत, लोग तुम्हें देखकर हंस रहे हैं। तो वो कहता है हंसने दो, क्या होता है, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मुझे चुनी एग्जाम में जाना है। और फिर यहाँ पर उसको डेंकी कहता है कि कोई बात नहीं। यहाँ पर हम देखते हैं कि बोरुतो को एक मिशन मिलता है कि उसे ये बहुत सारे ऑर्नामेंट्स होते हैं वहाँ पर, वो अपने मतलब उन लोगों के मालिक को देने होते हैं। बोरुतो कहता है ठीक है हम दे देंगे, हमको ये काम करना बहुत सिंपल है। पर बोरुतो का इस एपिसोड में कोई काम नहीं होता क्योंकि वो एपिसोड मतलब जाने ही दो यार, बोरुतो को कुछ दिखाए थे नहीं इस एपिसोड में। यहाँ पर हम देखते हैं कि बोरुतो और वो अपना अपना मिशन करने के लिए जाते ही रहते हैं अपने सेंसे के साथ। और यहाँ पर हम डेंकी आता है और डेंकी कहता है कि ओ ठीक है हमारा क्या मिशन है, मतलब हमारा क्या मिशन है। फिर हम देखते हैं कि जो शेमड़ा सेंसे होता है उसको कोनोमर सेंसे से मतलब मिल जाता है और वो कहता है हाय कैसे हो, क्या हालचाल, और फिर चले जाओ। और यहाँ पर हम देखते हैं कि ये जो मैडम होती है वो यहाँ पर
इनको डेंकी को मिशन देते रहती है, तभी बोरुतो पर आता कहती है इतनी गोरी कैसे है तू। और फिर हम देखते हैं कि अब कौन और से कहते हैं चल भाग यहाँ से, ऐसा क्यों करता है तू भी जिराया जैसा ही है। और यहाँ पर हम देखते हैं रेस्ट इन पीस जिराया, सॉरी। और फिर हम देखते हैं कि उनको डॉक्यूमेंट्री का मिशन मिला होता है, गेनिन डॉक्यूमेंट्री का, मतलब थोड़े से आ, उनके फाइटिंग सीन्स को रिकॉर्ड करने वाला ये होता है। और फिर हम देखते हैं इन दोनों को पसंद नहीं आता, पर ये अभी कहता है तुम चांस बैठो, मुझे बिल्कुल पसंद आया है। और क्या होता है यार, मुझे पहली बार चांस मिला है, तुम्हें पता है मुझे चांस भी नहीं मिलने वाला था मिशन करने का, फिर भी मिला है, कोई बात नहीं। और यहाँ पर हम देखते हैं कि यहाँ पर जो हमारा मेडल होता है वो इस आदमी के पास आता है, कहता है कि हमारा ये मिशन है। फिर ये आदमी कहता है
क्या मिशन? मुझे नहीं लगता तुम इस मिशन के लिए रेडी हो, क्योंकि आ, मुझे ऐसे बच्चे नहीं चाहिए, मुझे थोड़े से निंजा टाइप के बच्चे चाहिए।
और फिर शिमाडा सेंसेई कहता है क्या तुम्हें निंजा नहीं लगते, इनको मैंने ट्रेनिंग दी है बेवकूफ़, ये निंजा ही है। और फिर हम देखते हैं कि वो कहता है
नहीं मुझे तो नहीं लगता, पर जाने दो, तुम भी एक शिनोबी हो, मतलब तुम कह रहे तो मैं मान लेता हूँ, पर हाँ मुझे नहीं लगता ये बच्चे कुछ काम के हैं।
और फिर हम देखते हैं यहाँ पर इवाबे देखता है अभी ये क्या कह रहा है, मुझे कुछ समझ भी नहीं आ रहा, कब तक हमें इंतज़ार करवाएगा। और फिर हम देखते हैं उसके कैमरा मैन दोस्त भी होते हैं और वो आदमी कहता है
ए बच्चों जल्दी आओ, कुछ अच्छा करके दिखाओ।
फिर हम देखते हैं कि मेडल कहता है, मतलब डेंकी कहता है, हाँ मतलब इवाबे कहता है कि चलो मैं करके दिखाता हूँ। और फिर हम देखते हैं वो एक मडवाल जुत्सु करता है और फिर वो कहता है कि मडवाल जुत्सु। और फिर हम देखते हैं मडवाल जुत्सु करने के बाद वो वहाँ पर बहुत बड़ी दीवार बना लेता है और उसके पीछे पीछे ही आता है हमारा मेडल और वो कहता है वाह मडवाल जुत्सु बना लिया। और फिर हम देखते हैं वो कहता है मेडल जल्दी आओ। और फिर ये आदमी कहते हैं
वाह कितना अच्छा कमाल है, यस यस ऐसे ही करो।
और फिर हम देखते हैं कि मेडल पीछे से आता है कहता है या फिरिंग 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 केक। और फिर हम देखते हैं वो इतनी तेज़ी से आता है और उस बहुत सारे जो मडवाल होती है उसको तोड़ देता है। मडवाल तोड़ने के बाद हम यहाँ पर देखते हैं कि जो जो हमारा डेंकी होता है वो कहता है चलो अब मेरी बारी। और फिर मेडल उसके ऊपर कुणाई फेंकता है और वो कहता है आह कुणाई लग गई। और फिर हम देखते हैं वो उसका सब्स्टिट्यूशन होता है और फिर बाद में वो कहता है देखो मेरा जादू सब्स्टिट्यूशन जुत्सु। और फिर तीनों का कारनामा होने के बाद तीनों ऐसे खड़े हो जाते हैं और उनकी रिकॉर्डिंग खत्म होने के बाद वो डायरेक्टर कहता है
वाह वाह कितने मज़ेदार हो तुम, तुम सब शिनोबी लाइक लगते हो, तुम सब एक निंजा हो, वाह क्या कूल हो।
और फिर हम देखते हैं कि शिमाडा सेंसेई कहता है क्या तुम्हारी इस शूटिंग के कारण लोगों को कितना डरावना हो रहा है, देखो लोग कितने डर रहे हैं, कांच भी फूट गए ऊपर के, तुम्हें समझता नहीं क्या, देखो वो कांच किसका है, वो बहुत अमीर आदमी है, वो हमें मार देगा, देखो तुम्हें समझ नहीं रहा क्या। फिर वो कहता है
कोई बात नहीं, हमारे शूटिंग के लिए इतना सो होना तो होना ही था, कोई बात नहीं।
फिर ये कहता है क्या कोई बात नहीं, तू शांत रहे, तुझे समझ नहीं आ रहा मैं क्या बोल रहा हूँ, ऐसा करना नहीं चाहिए, समझा क्या तू। और फिर वो कहता है कि
ए, ऐसा मत कहो।
फिर वो कहता है क्या नहीं कहो, मुझे समझ नहीं आ रहा है तू क्या कर रहा है। फिर वो कहता है
तो ऐसी बात है क्या, हम अकेले अकेले में शूटिंग कर लेंगे, हमें तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं।
और फिर हम देखते हैं ऐसा होने के बाद
जो हमारे इवाबे होता है कहता है क्या ऐसा क्यों हो रहा है यार, इतना अच्छा डॉक्यूमेंट्री का मिशन था वो भी हाथ से चला गया, मुझे नहीं लगता कि मैं एक शिनोबी बन पाऊंगा, ये मेरे नसीब में ही नहीं है। और फिर हम देखते हैं कि वो उसका बेल्ट नदी में फेंकने वाला होता है। मतलब ये बहुत बुरी बात है यार, ऐसा नहीं करना चाहिए। जब वो फेंकने वाला होता है तो अचानक ही स्लो मोशन में हम देखते हैं कि पीछे से मेडल आता है और मेडल उसके मुंह पे इतना मस्त किक मारता है कि उसका मुंह आड़ा का टेढ़ा का पूरा चेंज हो जाता है उसका सीन, और फिर वो नीचे गिर जाता है। नीचे गिरने के बाद हम क्या देखते हैं कि मेडल उसका गला पकड़ लेता है और कहता है अरे पागल क्या कर रहा था तू, हाँ तुझे समझ नहीं आता, तू तेरा बैच फेंक रहा था नदी में। फिर वहाँ से डेंकी आता है और कहता है नहीं ऐसा मत करो, झगड़े मत करो। और फिर हम देखते हैं कि इवाबे मेडल को मार ही रहा होता है तो सेमड़ा सेंसेई कहता है ऐसा मत करो, तुम्हें समझ नहीं आता क्या, तुम्हें हम दूसरा मिशन भी करेंगे, ऐसा लड़ना नहीं चाहिए। फिर ये कहता है तो तुम्हें नहीं पता हमें कितना पागल हूँ, मुझे कुछ मिलता ही नहीं है, हर बार मेरा बदनसीबी होता है। और फिर हम देखते हैं कि अगले सीन में यहाँ पर वो डायरेक्टर और उसके चमचे आते हैं और कहते हैं कि
हे चलो यहाँ पर शूटिंग करते हैं, यहाँ पर इस पुरानी बिल्डिंग में हमने पेपर बॉम्ब लगाए थे ना, चलो इसका ही शूटिंग करके लोगों को दिखाते हैं, हाँ शायद ये काम आएगा, रात में और चमकेगा।
और यहाँ पर हम देखते हैं कि जो मेडल और इवाबे की टीम होती है वो जाती रहती है। तभी यहाँ पर जो पेपर बम फूटता है और फटने के बाद बहुत सारा धमाका होता है, पर मतलब आवाज़ अच्छा होता है, धमाके से उनकी जो शूटिंग है वो पूरी हो जाती है। शूटिंग पूरी होने के बाद वो कहते हैं
हाँ और कम, बहुत कम आवाज़ था, और दो तीन पेपर बम लगाओ और उनको फोड़ो।
और फिर हम देखते हैं कि ऊपर से बहुत सारे पत्थर गिरने नीचे लगते हैं और फिर पत्थर गिरने के बाद हम देखते हैं वो बिल्डिंग तो पुरानी थी, पेपर बम लगाओगे तो फूटेगी, इन बेवकूफ़ों को क्या पता, जाने दो। फिर हम देखते हैं कि जैसे उनके बड़े बड़े टुकड़े बिल्डिंग के उनके ऊपर गिरने वाले थे, तभी पीछे से आता है मेडल और इवाबे को जिसने जैसे लात मारी थी वैसे उन उस पत्थरों को लात मारता है और जो बड़े बड़े पत्थर उनके टुकड़े होकर वो साइड में हो जाते हैं। और मतलब इसी तरह उन बेवकूफ़ डायरेक्टरों की ये मेडल जान बचा देता है। और वहाँ पर शेमड़ा सेंसे और बाकी टीम भी आ जाती है। ये आने के बाद हम देखते हैं यहाँ पर कि जो मेडल होता है मतलब डेंकी होता है, वो देखता है अपने कंप्यूटर से कि यहाँ पर बहुत सारे क्रैक्स है और ये बिल्डिंग कभी भी कोलैप्स हो सकती है, मतलब गिर सकती है, जल्दी यहाँ से जाना होगा। तो फिर हम देखते हैं कि इसी के कहने के बाद वो बिल्डिंग पूरी तरह से टूटने वाली होती है। उसके ऊपर एक क्रेन भी थी, हाँ जेसीबी, हाँ ऐसे ही कहते हैं उसको, और वो टूट के नीचे गिरने वाली होती है। ये कहते हैं हाँ बचाओ हमें। और फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर इवाबे कहता है कि हाँ शिमुरा सेंसे मैं जाऊंगा और सबको बचाऊंगा। और फिर हम देखते हैं कि ऐसा होने के बाद जो बहुत तेज़ी से गिरने लगती है तो जो हमारा इवाबे होता है वो अपने मडवॉल थॉर के हथौड़े से उन सबको तोड़ देता है, हाँ जो भी हो वो तोड़ देता है। और फिर हम देखते हैं कि ज़्यादा कुछ नुकसान नहीं होता वहाँ पर। और फिर ये इनको बचा लेता है और कहता है मैं सबको बचाऊंगा, मैं हूँ बिजली का देवता थॉर, जूनियर थॉर, हाँ।
ओडिन का बेटा नहीं हूँ पर मैं। और फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर जो शेमड़ा सेंसे होता है कहता है मैं शेमड़ा जुत्सु करने वाला हूँ, पर कोई हंसना मत। और यहाँ पर हम देखते हैं वो अपने नाक नाक को दबाता है और नाक में से एक बूंद शेम्बूड की गिराता है नीचे, और वो जब पानी में गिरती है वो मतलब वो पानी उसके पूरे कंट्रोल में आ जाता है और वो क्रिस्टलाइज पानी हो जाता है, जिसके कारण जो बड़ा मलबा नीचे गिरने वाला होता है उस मलबे को वो कंट्रोल कर लेता है, कुछ ऐसे। और फिर हम देखते हैं कि ऐसा कुछ चमकने वाला सीन होता है और उस चमकने वाले सीन के बाद हम देखते हैं कि उनके ऊपर एक पत्थर गिरने वाला होता है, तो शेमड़ा सेंसे और एक बूंद पानी में डालते हैं और वो पानी में जब टुबुक से गिरती है तो वो पानी अपने ऊपर वो कंट्रोल कर लेते हैं और वो पानी का फवारा बड़ी तेज़ी से उड़ता है और वो उस पानी को कंट्रोल कर लेते हैं। हाँ, और ऐसा कुछ बनाते हैं। देखो यार, मतलब ऐसी भी कोई जुत्सु होता है मुझे पता नहीं था, बोरुतो में अभी पता चला मुझे। और फिर हम देखते हैं कि उस पानी के फव्वारे के कारण वो सब पत्थरों को जमा लेते हैं अपने कंट्रोल से, और फिर ऐसा करने के बाद कुछ ऐसा बनता है। कितना खूबसूरत है, किसने सोचा नहीं होगा कि शेम्बूड से भी इतनी खूबसूरती दिखती है। फिर मेडल कहता है वाह अच्छा है अच्छा है, नाइस नाइस। और फिर हम देखते हैं यहाँ पर कि जो इवाबे होता है उसका जो बैच होता है वो गिर जाता है, घूम जाता है और वो कहता है कि मेरा बैच कहाँ पे गया, पर शेमड़ा सेंसे कहता है कोई बात नहीं मैं ढूंढ के दूंगा, टेंशन मत लो, मिल जाएगा तुम्हें। और यहाँ पर हम देखते हैं कि टीवी पे उनकी डॉक्यूमेंट्री दिखती है और सब लोग उनकी डॉक्यूमेंट्री को देख के खुश हो जाते हैं कि वाह इतने इतने डॉक्यूमेंट्री में कितना अच्छा काम किया। और फिर हम देखते हैं ये डॉक्यूमेंट्री देखने के बाद उनको लॉर्ड होकागे अपने रूम में बुलाते हैं और उनको मतलब अप्रिशिएट करते हैं, भाई तुमने अच्छा काम किया, हाँ मैंने मेरे लाइफ में भी ऐसे बहुत सारे परेशानियाँ झेली है, तुम टेंशन मत लो इवाबे, मुझे पता है तुम रिपीटर हो, तुम पहले भी फेल हो चुके हो, पर कोई बात नहीं, मैंने मेरे भी लाइफ में मैंने बहुत सारे फेलियर को झेला हुआ है, पर कोई बात नहीं, तुम मेरे जैसे ही हो, तुम अच्छे निंजा बनोगे, मुझे पता है इस चुनिन एग्ज़ाम में तुम चुनिन बनोगे। और फिर वो रोने लगता है और कहता है कि मैं इमोशनल हो गया हूँ तुम्हारे कारण। और फिर हम देखते हैं नरूटो उसको अपना बैच देता है जो गुम गया था, और फिर हम देखते हैं कि वो बैच मिलने के बाद वो टीवी पर दिखाया जाता है ना, तो फिर बोरुतो पर बैठता है और कहता है अरे यार मेरी सीरीज़ है यार, मेरा कुछ एपिसोड बनाना चाहिए इन्होंने। और फिर हम देखते हैं वो कहता है क्या यार बुरी बात है, इतना अच्छा बोरुतो नेक्स्ट जनरेशन मेरी सीरीज़ है, मेरा एक एपिसोड मिस कर दिया इन्होंने, है मुझे नहीं करना ये सीरीज़। और अगली सीन में हम देख वो नरूटो होता है तो वो नरूटो इवाबे और उसकी टीम को कहता है कि बच्चों तुम्हें एक रात की बात बताऊँ कि जो हमारी टाइम में जो चुनिन एग्ज़ाम हुई थी ना, तब से आज तक मैं एक गेनिन ही हूँ। <laughs> और ऐसा कहने के बाद उन बच्चों को लगता है।
कि क्या ये गेनिन ही है अभी तक? हमें लगा था कि आप बहुत महान हो।
चलो एपिसोड ख़त्म हो गया, भागो यहाँ से। पर जाने से पहले वीडियो को लाइक कर देना और साथ ही साथ अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो ऐसी वीडियो हमारे चैनल पर रोज़ आएगी तो सब्सक्राइब भी कर देना। तो चलो जाओ अब यहाँ से।